Subscribe NM Baadshah channel and press the bell icon to never miss the update.
Hey guys what's up, welcome back to Rising to guys आज के हम इस वीडियो में करने वाले हैं कुछ इस टाइप की new year concept photo editing. तो गाइस इस कॉन्सेप्ट के ऊपर मैंने एक पहले वीडियो डाल रखी है, अगर आपने नहीं देखी तो गाइस वो भी वीडियो बहुत ही ज़्यादा औसम है, आप जाकर देख लेना उसको भी। तो गाइस इस वीडियो में जितने बैकग्राउंड और पीएनजी यूज है उनका लिंक मिल जाएगा आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन में, और गाइस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी लिंक इंस्टा आईडी की, वहाँ से जाकर मुझे फॉलो। और गाइस अगर आप हमारे चैनल पर तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो एंड यार वीडियो लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलना। तो गाइस चलिए बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपने इस वाले बैकग्राउंड को पिक्सार्ट में ओपन करना है और सीधे ऐड फोटो पे आपने चले जाना है और यहाँ पे आपको मिलेगा न्यू ईयर का text PNG, happy new year का, ठीक है। तो आपने इसको लेना है और ये हमारा थ्री डी टेक्स्ट पीएनजी है, तो इसको अपने बैकग्राउंड के ऊपर कुछ इस टाइप से लगाना है, ठीक है। और यहाँ पे इसको लगाने के बाद से आपने क्या करना है, इसका एक डुप्लीकेट बनाना है और सिंपली क्या करना है, यहाँ पर फ्लिप वाला ऑप्शन पे जाना है और इसको सीधे उल्टा कर देना है, ठीक है। और उल्टा करने के बाद यहाँ पे कुछ इस टाइप से इसको सेट कर देना है, जैसे कि हमारा मिरर साइड होता है ना उस टाइप में इसको सेट कर लेना है। और फिर इसकी ओपेसिटी आपने डाउन कर देनी है और इसको डाउन करके आपने 15 के आसपास इसको रख लेना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको रख लेते हैं 16, ठीक है। और then उसके बाद से सिंपली यहाँ से इसको डन कर देना है। हमारी न्यू ईयर की पीएनजी कितनी अच्छी रिफ्लेक्ट हो रही है, ठीक है। उसके बाद से आपने क्या करना है, आपने सिंपली ऐड फोटो पे चले जाना है। तो यहाँ पर गाइस हम चलते हैं ऐड फोटो पे और यहाँ ऐड फोटो पे जाने के बाद से आपने क्या करना है, आपने स्पार्कल की पीएनजी लेनी है, ठीक है, सॉरी फायर वर्क की। तो यहाँ पे इसको ले लेना है और यहाँ पर कुछ इस टाइप से अंदर सेट कर लेना है। और इस तरह से लगाने के बाद से आपने इसका ब्लेंडिंग मोड स्क्रीन कर देना है। और देखिए जो हमारा न्यू ईयर के टेक्स्ट के ऊपर आ रहे हैं तो सिंपली आपको इरेजर पे जाना है, हार्डनेस कम करना है, साइज बड़ा करना है और यहाँ ऊपर की तरफ से इरेज कर देना है यहाँ तक, ठीक है। आपके टेक्स्ट पर नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको कर लिया है। Then उसके बाद से सिंपली क्या करेंगे, इसको डन कर देंगे। और उसके बाद गाइस हमें कुछ और पीएनजी ऐड करनी है, तो हम सिंपली क्या करते हैं, फिर ऐड फोटो पे जाते हैं और यहाँ गाइस हम एक ड्रोन की पीएनजी ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ ऊपर के साइड में हम इसको लगा देते हैं कुछ इस टाइप से। तो यहाँ पे आपने इसको एकदम अच्छे से सेट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे इसको सेट करने के बाद से आपने इसकी ओपेसिटी को कम कर देना है, एकदम थोड़ा सा 85 तक इसको रखना है इसकी ओपेसिटी को। तो यहाँ पर गाइस हमने इसको एकदम सेट कर लिया, उसके बाद सिंपली इसको डन कर देंगे। और डन करने के बाद गाइस हम फिर से ऐड फोटो पे जाते हैं। अब हमें क्या करना है, अपने मॉडल की फ़ोटो को ऐड करना है। तो यहाँ पे हम इसका कटआउट पहले बना रखे हैं। तो गाइस अगर आपको कटआउट बनाना नहीं है तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर उसको देख के सीख सकते हो। तो यहाँ पे क्या करेंगे, अपने मॉडल को अपने बैकग्राउंड के ऊपर हमें एडजस्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसको आपने अच्छे से सेट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको सेट कर लेते हैं।
और इसको सेट करने के बाद से आपने इसका भी एक डुप्लीकेट बनाना है और सेम प्रोसेस करना है जो आपने न्यू ईयर टेक्स्ट वाले में किया था। तो आपने इसको भी फ्लिप करना है और यहाँ पे इसकी भी ओपेसिटी आपने कम कर देनी है। और यहाँ पर पहले तो इसको मूव टू डाउन कर लेते हैं। तो यहाँ पे इसकी ओपेसिटी हम रख लें ट्वेंटी फाइव के आसपास रखते हैं, ठीक है, इतना सही है इसके लिए। तो उसके बाद सिंपली यहाँ से इसको डन कर देंगे। और गाइज यहाँ पे हम ऐड फोटो पे जाते हैं, यहाँ से गाइज हमें एक टेक्स्ट पीएनजी ऐड करनी है, तो यहाँ पे हम इसको ऐड कर लेते हैं, ठीक है। और इसको ऐड करके हम थोड़ा सा इसकी साइज को बड़ा कर लेते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है बाय बाय ट्वेंटी ट्वेंटी और हेलो ट्वेंटी ट्वेंटी वन, ठीक है। तो ये काफ़ी सही लगा मुझे, तो मैंने इसको बना दिया। तो उसके बाद से यहाँ पे इसको लगाने के बाद से आपने इसकी ओपेसिटी थोड़ी सी कम करनी है और then उसके बाद से यहाँ से इसको सेट करने के बाद से डन कर देना है आपने। और गाइस उसके बाद से हमारा एक चीज़ और रह गया, तो सिंपली देखिए यहाँ पर ब्रश का ऑप्शन मिलेगा, आपने उस पर चले जाना है और यहाँ पे आपने इसमें स्लाइड करते हुए एकदम एंड तक ले जाना है इसको, ठीक है। और फिर आपने इस वाले ब्रश को सिलेक्ट कर लेना है, देखिए मैं टैप करता हूँ उस पर, ठीक है। और उसको सिलेक्ट करने के बाद से आप अपनी फ़ोटो को छोटा सा कर लेना है और साइज़ को बड़ा कर लेना है ब्रश की, और फिर साइड साइड से दोनों साइड से आपने इस तरह से कर लेना है ड्रॉ, ठीक है। तो ये काफ़ी सही हो गया है। उसके बाद से सिंपली आपने इसको डन कर देना है। और डन करने के बाद से गाइस देखिए हमारे पिक्सार्ट को तो काम हो चुका है, तो आपने सिंपली इसको ड्रॉ टूल में ले जाना है और यहाँ से गाइस फोटो को कर लेना है सेव। तो गाइस यहाँ पर आ गए अपने लाइट रूम में, और यहाँ लाइट रूम में आने के बाद से आपने करना है लाइट्स के ऊपर जाना है और यहाँ पर जो गाइस हमारा कंट्रास्ट होता है ना, इसको आपने माइनस कर देना है, इसको माइनस कर लेना है ट्वेंटी और हाईलाइट्स को गाइस हम इंक्रीज कर देते हैं थर्टी, फिर शैडो को भी सेम रखते हैं थर्टी परसेंट तक, और यहाँ पर वाइटीज को भी हम थोड़ा सा कर लेते हैं फिफ्टीन, फिफ्टीन नहीं इसको टेन ही रखते हैं, ठीक है। और ब्लैक्स को आप माइनस में रख लेना थोड़ा सा ट्वेंटी परसेंट तक। और then next colour वाले ऑप्शन पे आपने चले जाना है और यहाँ पे इसको टेम्प को रख लेना है टेन इंक्रीज करके, और टिंट को माइनस में टेन रखना है। और फिर आपने मिक्स वाले टूल पर चले जाना है और यहाँ मिक्स वाले टूल पे आने के बाद से आपने जो फर्स्ट कलर मिलेगा उसके ह्यू को आपने थोड़ा सा इंक्रीज कर देना है, क्योंकि ये क्या हमारा टेक्स्ट का कलर है, ठीक है, जो हमारे थ्री डी टेक्स्ट है उसका कलर है। तो यहाँ पे हम इसको टेन रख लेते हैं और then यहाँ पर हम ऑरेंज कलर पे आते हैं और इसकी सेचुरेशन को टेन और लुमिनस को भी टेन रख लेते हैं। आप अपने फेस के अकॉर्डिंग इसको रख लेना है, ठीक है। और बाकी यहाँ पे से आपने इसको डन कर देना है। और उसके बाद गाइस आपने नेक्स्ट वाले टूल पर चले जाना है, यहाँ पे आपने टेक्सचर को कर देना है थर्टी परसेंट और फिर क्लियरिटी इसको रख लेते हैं टेन परसेंट और यहाँ पर डीहेज को भी आपने टेन ही रख लेना है, ठीक है। फिर यहाँ पर विग्नेट को रख लेना है माइनस के ट्वेंटी और फिर हम जाते हैं नेक्स्ट वाले टूल पे। यहाँ पे शार्पनिंग इंक्रीज कर देना है आपने, इसको रख लेते हैं, इसको भी हम रख लेते हैं ट्वेंटी थ्री और नॉइस सिलेक्शन रख लेते हैं फिफ्टीन। इतना करने के बाद से आपकी फ़ोटो तो कम नाइन्टी परसेंट तक कंप्लीट हो चुकी है। उसके बाद से आपने क्या करना है, प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे चले जाना है यहाँ से, और यहाँ पे आर्टिस्टिक एट आप फिल्टर को आपने अप्लाई कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे इसमें हम नाइन्टी रख लेना है आपने, नाइन्टी या फिर एट्टी तक रख लेना है आपने इसको, और देन यहाँ से इसको डन कर देना है। और फिर आपने सेलेक्टिव वाले टूल पर चले जाना है और यहाँ पर प्लस का आइकन पर जाना है और थर्ड वाला ऑप्शन चूज़ करना है और नीचे से स्लाइड करते हुए ऊपर की तरफ लाना है, ठीक है, कुछ इस टाइप से। और फिर यहाँ पर लाइट वाले ऑप्शन पे आपने चले जाना है और यहाँ पे इसकी एक्सपोजर को फुल माइनस कर देना है, ठीक है। और देन यहाँ से इसको डन कर देना है। तो गाइस हमारी वीडियो हो गई फुल्ली कंप्लीट। तो गाइस आप कमेंट करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करना एंड गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना।